Welcome back to Super Moms Recipes once again. तो आज हम लेके आए हैं पंजाब की खास चीज़, सर्दियों की स्पेशलिटी साग, वो भी authentic recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये मज़ेदार वीडियो। मैंने यहाँ पे साग को क्लीन करके अच्छे से एकदम बारीक चॉप करना है। मैं यहाँ पे बड़े वाले नाइफ से कर रही हूँ, पर जो हमारे पुराने बुज़ुर्ग थे या अभी भी जो गांव में लोग रहते हैं वो इसको दाती के साथ करते हैं। दातरी यानी कि एक स्पेशल चॉपिंग टूल। और चलिए मैं यहाँ पे साथ साथ इसको संभाल देती हूँ। मैंने इसको बड़ी सी परात में निकाल लिया है और बारी बारी मैंने दो गुट्ठी भर के यानी कि दो किलो के अराउंड मैंने sarson da saag लिया है और, और एक किलो के अराउंड मैंने यहाँ पे ली है पालक। तो प्रोपोर्शन हम यही रखेंगे, टू इज़ टू वन की रेशो रख के चलेंगे। बहुत खुले पानी में हमने पालक को और ये साग को अच्छे से धोना है। लगभग तीन से चार बार हमें इसको पानी से निकालने के बाद एक अच्छे से जाली पे डाल के रख देना है। जब ये साग जो है ना इसमें से एक्स्ट्रा पानी निकल जाए उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट प्रोसेस। साग बनाने में ना सबसे ज़्यादा मेन प्रोसेसिंग होती है हमारी साग को काटना और धोना। मैंने फुल फ्लेम पे कुकर को रख दिया है, उसके ऊपर मैंने साग डालना शुरू कर दिया है और साथ साथ ना ये साग हमारा बैठता जाएगा और ऊपर से हम और सामान डालते जाएंगे। हरी मिर्ची, थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा अदरक और साथ में एक से डेढ़ चम्मच भर के हमने डालना है नमक। उसके बाद ना हमने लेयर्स में वापस साग और पालक डालनी स्टार्ट कर देनी है। और इस टाइम पे भी हमारा जो साग का फ्लेम है ना वो फुल रहेगा। ऐसा करने से होगा क्या कि जो हमारा साग है ना वो नीचे नीचे बैठता जाएगा और हमारे जो कुकर में जगह बन जाएगी। तो जैसे ही हम कुकर बंद कर देंगे, लो फ्लेम पे रखने के बाद हमें इसको सात से आठ विसल्स तक प्रेशर कुक करना है। तो चलिए प्रेशर कुकर खोल के देखते हैं साग बन गया है। तो इसको हम चेक कर लेते हैं एक बार। अब ये देखिए साग में ऑलरेडी पानी बहुत ज़्यादा होता है तो हमें पानी एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है मक्के का आटा। ये हम इसलिए डालते हैं ताकि जो हमारा साग है वो आपस में अच्छे से घुल मिल जाए और पूरी ऑथेंटिसिटी बरकरार करते हुए हम इसको लकड़ी के घोटन के साथ हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। महीन पीसा जाता है इससे और कोई हम मशीन या कोई हम ब्लेंडर नहीं यूज़ कर रहे। या हमारे जो पुराने बुज़ुर्ग थे ना तो उनकी एक्सरसाइज का एक सबसे बड़ा साधन था ये चीज़ें। अब हमारा एक इनिशियल स्टेप तो साग का कंप्लीट हो गया। अब इस साग को आप चाहे तो हफ्ता भर भी ऐसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं ठंडा होने के बाद। तो हम खाने से पहले इसको तड़का कैसे लगाएंगे तो चलिए वो देखते हैं। देसी घी में मैंने सूखी हुई लाल मिर्चें, एकदम ज़रा सा जीरा डाल दिया है। जीरा हमेशा साग में कंट्रोवर्शियल रहा है, मुझे जीरा बहुत पसंद है इसलिए मैं ज़रूर डालती हूँ। और उसके बाद डाल दिया है मैंने बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्चें, उसी में मैंने डाल दी है प्यूरी करा हुआ टमाटर। और जैसे हम नॉर्मल रूटीन में छौंक लगाते हैं वैसे ही लगाएंगे। थोड़ी सी देगी मिर्च और थोड़ा सा नमक डाल दिया है क्योंकि हमें टेस्ट एडजस्ट करना पड़ता है अपने अकॉर्डिंगली। इसमें कोई तीखा मसाला नहीं जाएगा, जैसे कि कोई गरम मसाला या कोई कुछ और नहीं जाएगा इसमें।
ऑलरेडी फ्लेवर्स इसमें इंटैक्ट है। तो उसके बाद हमने इसको अच्छे से लो फ्लेम पे कुक करना है, वो भी पाँच से दस मिनट तक। हमारे पंजाब में ना पता क्या करते हैं, एक तरफ तो रोटियां गरम-गरम बनती रहती हैं और दूसरी तरफ ना साग उसको लो फ्लेम पे मध्यम मध्यम आंच पे ना बस ऐसे गरम करने के लिए छोड़ देते हैं और दूसरी तरफ गर्मा गर्म चाहे मक्की की चाहे कनक की रोटी जो है वो बनती रहती है और सर्विंग चलती रहती है। साग का परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनता है वाइट मक्खन के साथ। और अब आज इस वीडियो के बाद आप पंजाब में बैठे हो या पंजाब के बाहर, आप साग बनाना तो सीख ही गए होंगे। जल्दी से आप भी इसको ट्राई करें और देखते रहें Super Moms Recipes.